अरे इतनी सुभे कहा जा रही हैं? आपको दिखाई नहीं देता? मैं फूल तोड़ने जा रही हूँ? तुम्हारा फूल तोड़ना मतलब पेड़ों की डालिया तोड़ना? पता नहीं डालियों को तोड़कर तुम्हें कौन सी खुशी मिलती है? और तुम सारे फूल तो इकटा करके रखती हो और मंदिर में पड़े-पड़े वो फूल सूख जाते हैं और पूजा तो तुम क्या खाक करती हो? देखिए, अच्छा नहीं होगा, आप मुझसे बेकार में बहस मत कीजे, मुझे ये बिक्र पसंद नहीं है मुझे बहुत ही गुसा आ रहा है, आप अपना काम कीजे मैं तो अपना ही काम कर रहा हूँ, फूल तोड़ते हुए, डालिया तुम तोड़ती हो और लोग बाते सुनाते हैं मुझे, हाँ, अब से उनकी ये सारी बाते तुम सुनना, ठीक है न, समझी? आप चुप कीजिए, जो जैसा होता है, उसके साथ वैसा ही होना चाहिए आज, आज मैं एक भी फूल नहीं छोड़ूँगी, सारे फूल तोड़ लूँगी, देखू तो, मुझे कौन मना करता है? पहले लगगी से, इसे डाल को नीचे जुकाती हूँ अ, अजे, कौन है? रूपा है क्या? मैं तो जानती ही थी, तेरे अलावा और कौन इस तरह के काम करेगा? अरे, फूल तोड़ रही है या पेड़ से कुष्टी लड़ रही है? नीचा भी तो फूल तोड़ती है, पर वो तेरी तरह पेड़ों की डालिया नहीं तोड़ती अरे, ये तेरा पेड़ है या मेरे घर का पेड़ है, दुष्ट औरत? क्या? मैं दुष्ट औरत? हाँ, कल तो मैं तुम्हारा पेड़ ही कार्ट डालूंगी, मैं भी देखती हूँ, कौन मेरा क्या बिगाड़ लेता है? रूपा? अरे, ओ, रूपा! नदी पर पानी लाने नहीं चलोगी, क्या? ओ, रूपा! हाँ, चलो! जड़ा सुनो, सुनना बेटी, क्या तुम मुझे भी थोड़ा सा पानी भर कर दे दोगी? क्यों? तुम क्या अपना काम खुद नहीं कर सकती हो? अरे, बेटा, मेरी उमर हो गई है, ठीक से चल नहीं पाती, पानी कैसे भरू? तुम ही थोड़ा सा दे दो! हाँ, उमर तो हो ही गई है, तो क्या हम से पूछ के बूड़ी हुई थी क्या? खुदी तो बूड़ी हुई हो, हमें उससे क्या? रूपा, तुम ही क्या बूल रही हो? तुम चुप रहो, और सुनो, हम तुमारी नौकरानी नहीं है, समझी तुम? अपना काम खुद करो, वरना चुप चा बैढ़ी रहो! आप दुखी मत हो येगा दादी मा, दरसल रूपा न दिल की बुरी नहीं है, मैं आपके लिए पानी भर कर लेकर आती हूँ नीता, जब मैंने एक बाँ मना कर दिया, तो फिर तुम उस बूड़ी के लिए पानी क्यों भर रही हो? हाँ, क्यों भरा तुमने बोलो? गुसा मत हो रूपा बैन, तुम बताओ मैं क्या करूँ, बिचारी वो बूड़ी इतना सब कुछ कैसे करें? हाँ, बिचारी बूड़ी, हमेशा सब की नजरों में अच्छा बन का रहना चाहती है, मुझे समझ में नहीं आता क्या? हर बार अच्छा बनने की कोशिश करती है, आस दोनों को मैं खड़ी खुड़ की सुना के ही रहूंगी दादी मा, पानी कहां रखूँ मैं? मेरे घर के अंदर रख दोगी क्या बेटी? हाँ, लोगों को अपनी बातों में बहला फुसला कर अच्छी तरह से काम निकलवाना जानती हो तुम नहीं मेरी बच्ची नहीं जिसका जैसा कर्म होता है, उससे तो मैं वैसे ही बात करती हूँ सुनो, बक्वास मत करो, इस बेकूफ नीता से जारा जानती हूँ में लोगों को, सबज में आए बात? ये क्या? इतने सारे घड़े? क्या? देखू देखू देखू? अरे हटो ना, मुझे भी देखना है, देखू तो? अरे बापरी, हाँ, ये तो सोनी का घड़ा है अच्छा दादी मा, आपके घर में इतने सारे घड़े क्यों रखे हैं? अभी भी नहीं समझी, हाँ, तेरे जैसी औरतों को बहला फुस लाकर इसने इतने सारे घड़े जमा किये हैं इन सब के भीतर गुप्त धन है, गुप्त धन दादी मा, आप भी न मजाग मत कीजिए, बताइए न, आपके घर में इतने घड़े क्यों हैं? अरे पगली, मुझे घड़े कठा करने का शौक है, इसनी से मुझे खुशी मिलती है इतनी खुशी तुम उससे देखी नहीं जा रही है पर मैं सिर्फ इकठा ही नहीं करती हूँ, किसी को जरुरत हो तो उसे भी देती हूँ उससे मुझे और खुशी मिलती है, किसी की मदद करके बहुत आनन मिलता है हां तो क्या अगर मैं मांगू तो तुम मुझे भी दोगी क्यों नहीं दूँगी बेटा तुम्हें भी जरूर दूँगी पर मैंने तो मैंने तो तुम्हारे लिए पानी नहीं भरा अरे तो क्या हुआ हां क्या हुआ बोलो तुमने तो अपना काम किया अब मैं अपना काम करूँगी ठीक है दोगी मुझे तो वो सोने का घड़ा बहुत ही पसंद है वो मुझे दे दो ये बात है ठीक है ठीक है बेटा जब जरूरत होगी तब मैं तुम्हें ये घड़ा जरूर दे दूँगी ठीक है बेटा तुम्हें किसे पता कि अभी मुझे घड़ी की जोरत नहीं है तुम्हारे हाथों में वो पानी से भरा हुआ घड़ा तो है न तो फिर एक और लेकर क्या करोगी अच्छा, इसका मतलब मेरे पास ये घड़ा नहीं होना चाहिए ठीक है दादी मा, अब हम चलते हैं कल फिर से पानी भर कर ला कर दूँगी चलो रुपा, अब चलते हैं हाँ, हाँ, चली चलो, चलो, चलो जाओ बेटी, कल हम फिर मिलेंगे, हाँ कैसे भी करके, कल वो सोने का घड़ा मुझे चाहिए ही चाहिए पर ये कैसे होगा? हाँ, एक बार जब उस बुढ़िया ने खुद ही कह दिया है कि वो घड़ा वो मुझे दे देगी तो फिर उसके जाल में मैं उसे ही फसाऊंगी हाँ, पर वो मुझे नहीं जानती है लेकिन मैं क्या करूँ, हाँ, कुछ समझ में नहीं आ रहा है क्या करूँ, और कितनी देर तक रात को ऐसे ही बहार बैठी रहोगी, हाँ, चलो, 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 सोने चलो, मैं क्या करूँगी ये तैह करने वाले आप कौन है, जाए जाए जाए, आप अंदर जाए, मुझे मेरी हालात पर छोड़ दीजे, ओफ, क्या करूँ, ओफ, मिल गया मिल गया उपाई, कल नीता को पता चलेगा, बेफफूफ हमेशा दोखा खाते हैं, मज़ा आ गया नीता, अरियो नीता, नदी से पानी लेने नहीं चलोगी अरे, आज इतनी सुभा सुभा, तुम्हारी नीन तो इतनी सुभा कभी नहीं खुलती है गर में पानी खतम हो गया था, इसे लिए जल्दी उठना पड़ा, चलो, जल्दी चलो अच्छा, अच्छा, रुको जड़ा, मटकी तो ले आओ अब आएगा असली मज़ा ए, अरे, ओ रुपा, इतनी जल्दी जल्दी क्यों चा रही हो तुम अरे, घर में बहुत सारे काम पड़े हैं, जल्दी से वापस भी आना होगा, तुम भी जल्दी जल्दी चलो अरे, इतनी हड़बड़ी है, तो जल्दी से पानी भर लो, उसके बाद दादी मा का पानी भर कर फिर जाएंगे, ठीक है? नीता, जरा मेरा घरा तो पकड़ना, दो ओई मा, अरे नीता, तुम्हें कहीं लगी तो नहीं, लगी तो नहीं तुम्हें कहीं, वो मेरा पैल जरा फिसल गया था, तुम्हें कहीं चोड तो नहीं लगी ना? नहीं, मुझे चोट नहीं लगी, पर वो घड़े, आप तो वो नहीं मिलेंगे नहीं मिलेंगे मतलब, मामुली से दो घड़े भी तुमसे नहीं पकड़े गए अब मैं कैसे पानी भर के ले जाओंगी जरह बताना तो गुसा मतो रूपा, असल में अचानक से ही धक्का लगने पर ए, तुम क्या बोलना चाहती हो, क्या बोलना चाहती हो तुम, कि घड़े मेरे विज़े से गिरे हैं यहीं मतलब है ना तुम्हारा नहीं, मैंने ऐसा तो नहीं कहा न, मेरे कहने का मतलब था कि यह सब नहीं कहा मतलब, अभी तो कहा तुमने, जहांसे भी हो मेरा घड़ा मुझे वापस ला कर दो वो घड़ा, वो घड़ा तो अब नहीं मिल सकता न बहन, मैं जाकर तुझे एक नया घड़ा खरीत कर दे दूगी ठीक है, हाँ, नया घड़ा खरीत कर दूगी, हाँ, मुझे अभी ही घड़ा चाहिए, तुमसे मैंने कहा था ना, कि आज मुझे जल्दी घड़ जाना है अरे, अरे, क्या हुआ, आज सुबा, सुबा, तुम दोनों जगड क्यों रही हो, हाँ, कुछ हुआ है क्या, अरे, नीता, बताओ, बेटा, क्या हुआ क्या बताओ, दादी मा, ये बेकूफ नीता है न, सब कुछ बिगार देती है क्या बात है बेटा नीता, कुछ भी बताने का मुह है इसका, मेरा इतना कीमती घड़ा, इसने नदी में फेक दिया, मुझे जल्दी से पानी बार के घर भी जाना था मेरा घड़ा भी तो गया, हाँ, बेवकूफ कहीं की ओहो, तो जगड क्यों रही हो, हाँ, जगडे वाली क्या बात है आजाओ, यहाँ आओ, मेरे घर के अंदर आओ आओ, नीता, तुम दोनों को मैं घड़े दूंगी, ठीक है मेरे पास तो बहुत सारे घड़े पड़े है लेलो, रूपा, जाओ लेलो, तुम्हें जो पसंद है वो लेलो अच्छे से देख लो, जो घड़ा पसंद आए वो तुम्हारा दादी मा, मैं ये वाला लोंगी ठीक है, वही लेलो और नीता, तुम्हें कौन सा घड़ा चाहिए? नहीं दादी मा, नहीं, मेरे घर में दूसरा घड़ा रखा है मुझे सरुरत नहीं है दादी मा फिर भी मैं तुम्हें देना चाहती हूँ लो बेटा, जो पसंद हो वो लेलो ठीक है? तुम खुश हो ना बेटा मैं खुश हूँ दादी मा, बहुत खुश हूँ जैसा मैंने सोचा था ये सोने का घड़ा अब से मेरा है कितनी खुशी की बात है ये अरे उनीता, पानी भर के घर भी तो जाना है चल, जल्दी चल अरे रुको, पहले दादी मा के लिए पानी तो भर कर लेकर आओ नहीं बेटी, नहीं आज मुझे पानी की जरूरत नहीं है तुम घर जाओ पानी फेकर इस घड़े को पिगला कर मैं गहने बनवाऊंगी गहने बोहुत सारे गहने बनवाऊंगी, मैं बहुत सारे गहने इत्ती खुशी अरे क्या अरे ये क्या अरे बंप्रे Hundreds खंट! गष्षा पर कोई पर कोई बचाओ.... जो कोई बचाओ मुझे कोई तो तो आँ... इतने सारी विल दुस्ट उपक, पर कोजा बचाओ कोई मुझे बचाओ कोई वाब्रे कोई बचाओ मुझे, अरे बाप रे, हटो, हटो मिले उपर से, बचाओ कोई मुझे, अरे बाप रे, मेरा चेहरा, ये क्या हालत हो गई, अब मैं सब समझ गई हूँ, उसे मैं नहीं चोड़ूँगी, बिल्कुल नहीं चोड़ूँगी, शैतान बुढिया को मैं बिल्कुल न सामने आओ, सामने आओ मेरे, मेरे साथ ऐसा क्यों किया तुमने, आगर क्यों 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 मैंने ही की है तेरी ये दशा मैंने ही की है समझी तुमने नहीं किया तो फिर किस नहीं किया मैंने क्या खुद की दशा की है ऐसी बोलो हाँ इसकी जिम्मेदार तुम खुद ही हो वो सारे कर्मों के फल के घड़े थे समझी हम अपने जीवन में जैसे कर्म करते हैं ठीक वैसा ही फल हमें मिलता है तुम जगडालू हो लालची हो और तुमने अपना भागे स्वयम ही चुना इसलिए तुम्हारे चेहरे की ये दशा तुम्हारे कर्मों के फल के रूप में हुई है अब भी वक्त है सुधर जाओ सुधर जाओगी तो अपने आप सब कुछ ठीक हो जाएगा सब ठीक हो जाएगा इसलिए इनसान को हमेशा अच्छे कर्म ही करने चाहिए ओडीता मीता को क्या मिलेगा क्या उसे उसके कर्मों का फल नहीं मिलेगा जरूर मिलेगा जरूर उसे भी अपने कर्मों का फल मिल चुका है अब पानी इसमें भर देती हूँ ये क्या ये क्या ये क्या देख रही हूँ मैं दादी मा आपकी असीम क्रिपा है आप बहुत देयालू है